श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज एक मई साथ ही तिथि सोमवार और इसी के साथ ही आज मोहिनी एकादशी पड़ रही है। दोस्तों, वैशाख की एकादशी का काफ़ी विशेष महत्व माना जाता है। ऐसे में कहा जाता है कि मोहिनी एकादशी यानी कि वैशाख की एकादशी पर जो भी कार्य हम करते हैं, जो भी उपाय हम करते हैं, जो भी हम अच्छे कार्य करते हैं, उनका लाभ हमें अवश्य ही प्राप्त होता है। तो ऐसे में दर्शकों, आज मोहिनी एकादशी यानी कि वैशाख की ekadashi की शाम केवल तुलसी के पास रख देना यह एक चीज जीवन की निर्धनता, जीवन की गरीबी हो जाएगी समाप्त, तमाम कार्य बनने लगेंगे, तमाम कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। तो दोस्तों, आज बहुत ही अच्छा और दुर्लभ बल्कि महासंयोग बन रहा है और इस महासंयोग के दौरान आप लोगों को आज इस मोहिनी एकादशी की शाम केवल इस उपाय को अवश्य करना है और इस उपाय को करने से आपके तमाम कष्ट होंगे दूर, तमाम कार्यों में मिलेगी सफलता, तमाम विघ्न बाधा होंगी समाप्त। तो दोस्तों, किस प्रकार से और किस तरह से इस छोटे से अचूक और दिव्य उपाय को करना है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आप सभी को बताने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय पर और सबसे पहले प्राप्त हो सके। दर्शकों, मोहिनी जो एकादशी होती है यानी कि जो वैशाख की एकादशी होती है, इसका काफ़ी विशेष महत्व माना जाता है। साथ ही ये भी कहा जाता है कि इस एकादशी पर दान पुण्य और दर्पण आदि करने से काफ़ी लाभ की प्राप्ति होती है। साथ ही दोस्तों, ये मान्यता है कि जो ये मोहिनी एकादशी का दिन होता है ये भगवान श्री हरि नारायण यानी कि भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है। इस दिन तुलसी से जुड़े उपाय करने से भगवान श्री हरि विष्णु प्रसन्न होते हैं। तो ऐसे में दर्शकों, आप सभी को आज की शाम इस उपाय को जरूर करना है, अवश्य करना है। आपकी तमाम जीवन के कष्ट बाधा जो भी है सभी समाप्त हो जाएंगे। तो दर्शकों, आज की शाम आप लोगों को सुनिए क्या करना है। आज की शाम आप लोगों को एक आटे का दीपक बनाना है। आटे का चौमुखी दीपक आप लोगों को बनाना है और उस चौमुखी दीपक को बनाने के बाद में उस चौमुखी दीपक में चार आपको लंबी बातें रखनी है और फिर उसके अंदर आपको गाय का घी डालना है। उसके बाद में दर्शकों, आप लोगों को उस दीपक को आपके घर में जहां पर तुलसी का पौधा हो उस तुलसी के पौधे की जड़ में रखना है। तुलसी के पौधे की जड़ में रखने के बाद में आप लोगों को उस तुलसी के पौधे के एक सौ आठ परिक्रमा प्रदोष के समय यानी कि संध्या शाम के समय करना है। उसके बाद में दर्शकों, एक सौ आठ आप जब परिक्रमा दे तो उस समय आप लोगों को ग्यारह, इक्कीस या फिर इक्यावन बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का आपको जप करना है। क्योंकि दर्शकों, कहा जाता है कि आज मोहिनी एकादशी वैशाख की एकादशी के दिन इस कार्य को करने से वास्तव में लाभ की प्राप्ति होती है, तमाम कष्टों और बाधाओं से छुटकारा प्राप्त होता है। तो उम्मीद करता है कि आप सभी इस कार्य को जरूर कीजिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।